हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आज क्लास टेंथ के जो स्टूडेंट है jkbose के, उनके लिए जो आपका अपकमिंग exam है, यानी कि जो आपका कल का exam होने वाला है, उसके लिए जो ट्रिक्स और ट्रिक्स इंपॉर्टेंट आपको देने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। आपके पासिंग मार्क्स कैसे रहेंगे और आप कैसे पास पासिंग मार्क्स ले सकते हो और 95% कैसे स्कोर कर सकते हो, पूरा इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो में अंतिम तक ज़रूर देखना, आपका टाइम ज़्यादा बर्बाद नहीं करेंगे। आप अपनी प्रेपरेशन अच्छे करें, आपको थोड़े ही मिनट में आपके ट्रिक्स और ट्रिप्स जल्दी इसमें दे दिए जाएंगे। अगर आपको और भी कोई इधर आप देख सकते हो, मैं हम इधर बात करते हैं टोटल मार्क्स आपके कितने रहेंगे। टोटल मार्क्स आपके रहेंगे हंड्रेड, ठीक है, जो पहले था आफ्टर सिलेबस रिडक्शन, ठीक है। अब आपका क्या हो जाएगा, आपको कितना करना है, सिक्सटी परसेंट अटैम्प्ट करना है ओनली, ठीक है, सिक्सटी परसेंट अटैम्प्ट करना है। आपके जो पासिंग मार्क्स कितने होंगे, टोटल मार्क्स कितने अटैम्प्ट करने हैं आपने, फिफ्टी या फिफ्टी वन, यानी कि फिफ्टी वन तक आपने अभी पेपर अटैम्प्ट करना है। और पासिंग मार्क्स कितने रहेंगे आपके, सतारह रहेंगे। अगर आपको क्वेश्चनों की पीडीएफ चाहिए होगी वो आपको टेलीग्राम ज्वाइन करके वहां से मिल सकते हो, नहीं तो आप इंस्टाग्राम आईडी पे भी कर सकते हो, वहां पे भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी क्वेश्चनों की। हृतिक थ्री टू थ्री और Hrithik Sharma Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मेनली टेलीग्राम पे ज़्यादा ध्यान देना, टेलीग्राम को आप ज्वाइन करके वहाँ से पीडीएफ देख सकते हो, ठीक है। चलिए अब साइंस के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मॉडल पेपर आपको अब मैं दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आप इधर प्लानिंग देखिए। सिंपल, आपने अगर पास होने की, आपका जो फिजिक्स का पहला चैप्टर दस मार्क्स का, ह्यूमन आई पाँच मार्क्स का, ठीक है, पंद्रह हो गए। उसके बाद अगर आपने जे कर दिए, ठीक है, अगर आपने ह्यूमन आई कर दिया, उसके बाद अगर आपने इलेक्ट्रिसिटी कर दिया, दो चैप्टर अगर आपके बन गए, आपके इनमें से दस क्वेश्चन दस मार्क्स बन जाएंगे। मैग्नेटिक इफेक्ट चार नंबर का रहता है, सोर्स ऑफ एनर्जी तीन मार्क्स का, ठीक है। उसके बाद चलो थोड़ा सा मुश्किल होता है जिन बच्चों की मैं पास की बात कर रहा हूँ। उसके बाद आपका जो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन रहता है, इधर आपके जो मेनली क्वेश्चन रहते हैं Dobereiner triad, Mendeleev periodic table, वहां से क्वेश्चन आप कर लोगे, चौदह नंबर आपके बन जाएंगे। कार्बन एंड कंपाउंड्स भी वो बच्चे रहने दो। उसके बाद मैं उनका क्वेश्चन करूं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से नर्वस सिस्टम से क्वेश्चन एक मेनली क्वेश्चन बन जाता है, तो आप वहां से क्वेश्चन कर सकते हो, आपके अठारह नंबर जाने की आप पास की कगार में आ गए। लेकिन अब जिन्होंने नाइन्टी फाइव परसेंट स्कोर करना है उन्होंने मेनली क्या करना है, उन्होंने देखिए जो आपके लॉन्ग आंसर, आपको मैं आगे मॉडल पेपर भी दिखाऊंगा, आपका जो लॉन्ग आंसर आता है, लॉन्ग आंसर सब बच्चों को आता होगा। आपने मेनली आज का जो दिन आपने बचा हुआ है, सिर्फ आप किस पे फोकस करो, अपना फुल रिवीजन आपका हो गया होगा, सिर्फ आप किस पे फोकस करो, दो मार्क्स वाले क्वेश्चन के, जो आपके फिजिक्स के तीन रहते हैं, केमिस्ट्री के तीन रहते हैं और बायोलॉजी के तीन रहते हैं, मेनली उन पे फोकस करो ताकि आपके जो स्कोर है मैक्सिमम उनकी ग्रोथ हो। जो आपका लॉन्ग होगा वो आपका ईजी क्वेश्चन आता है, आप उसको जल्दी से अटेम्प्ट कर दोगे, ठीक है। चाहे वो क्वेश्चन कहाँ से आएगा आपको लाइट का, एक आएगा लाइट का क्वेश्चन आएगा आपको लॉन्ग में, उसके बाद आएगा इलेक्ट्रिसिटी का आएगा लॉन्ग में, ठीक है, फिजिक्स की बात करें। उसके बाद केमिस्ट्री की बात करें, केमिस्ट्री का लॉन्ग आएगा आपको कार्बन एंड इट्स कंपाउंड से और मेटल एंड नॉन मेटल से आपका लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। और बायोलॉजी की बात करें, आपका लाइफ प्रोसेस से लॉन्ग आएगा और हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। अब नीचे चले जाते हैं, आपको मैं सबसे पहले इधर मॉडल पेपर दिखा देता हूँ, ठीक है। मॉडल पेपर आपका रहता कैसे है, सबसे पहले आपका सेक्शन ए आएगा, फिजिक्स का ए सेट रहेगा, यानी कि फिजिक्स का आपका सबसे पहले रहेगा और पहला क्वेश्चन से छः मार्क्स का रहेगा जो आपके लाइट के पोर्शन से पूछा जाएगा। उसके बाद आपका आएगा ह्यूमन आई का, ठीक है, ह्यूमन आई का भी जो क्वेश्चन आएगा चार नंबर का आएगा और उन दोनों में भी आर होगा, ठीक है। Well diagram of human eye और आर दिया हुआ है कलर ऑफ स्काई ब्लू। उसके बाद अगला देख सकते हो sign convention of spherical mirror और आपको डेफिनेशन बोली है principal axis, principal focus, focal length with the help of diagram, ठीक है। ये सिर्फ एक मॉडल पेपर है, आपको इसको भी पढ़ना है और भी बाकी जो आपने पढ़ा हुआ है उसको भी पढ़ना है, ठीक है। टोटली इस पर बिलीव करके नहीं जाना है। ये सिर्फ एक मेमोरी बेस्ड है और जो भी प्रीवियस ईयर रिकॉर्ड रहा है उनके बेस पर ये क्वेश्चन लाए गए हैं, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट है और पोटेंशियल डिफरेंस, उसमें आपने यूनिट डिराइव करना है। आपने मेनली फोकस करना है, जिन्होंने टॉप करना है, 95% अबव मार्क्स करने हैं, तो उन्होंने मेनली इन पोर्शन पे फोकस करना पड़ेगा ताकि उनके एग्जाम में बेटर से बेटर रिजल्ट मिल पाए। ये था फ्रेंड्स आपका जो मॉडल पेपर इधर दिया हुआ है, पूरा कंप्लीट मॉडल पेपर आपको मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको आने वाली सारी educational update time to time मिलती रहे। अगर आपको और भी क्लास के मॉडल पेपर चाहिए होंगे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, और भी किसी सब्जेक्ट के। ये रहा आपका फिजिक्स का मॉडल पेपर। अब इधर टाइम ज़ाया नहीं करना है आपका, जल्दी से वीडियो को ख़त्म करना है ताकि आप इस वीडियो को पूरा अंतिम तक देख पाओ। और बात करें अगर हम केमिस्ट्री के, आप देख सकते हो लॉन्ग क्वेश्चन जो आपका आएगा कार्बन एंड कंपाउंड से आएगा। उसके बाद आपके शार्ट आपको जो पीडीएफ मिलेगा आप उस पीडीएफ को खुद चेक कर सकते हो। उसके बाद नीचे मैं बात करूं आपको एक मार्क्स जैसा आपका पेपर रहेगा उसी तरह जो जो सैम्पल पेपर है आपको इधर दिखाया गया है। उसके बाद नीचे चलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेम किए गए हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पूरी फिजिक्स से किए हुए हैं, टोटल आपके पूरी फिजिक्स से सतारह क्वेश्चन इधर लाए गए हैं जो आपके इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप इन क्वेश्चनों को करोगे तो आपका इनमें से बाहर जाएगा कुछ, मतलब रह भी सकता है, बोर्ड की मर्जी है, लेकिन मिनिमम मैक्सिमम इधर से आ सकता है। उसके बाद केमिस्ट्री का भी आपको इधर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिख जाएंगे, इनको भी आप चेक कर सकते हो और अपनी प्रेपरेशन को और हार्ड कर सकते हो। जिन्होंने मेनली पास होना है वो उनको बता दिया आप कौन कौन से चैप्टर पर फोकस करो, और अगर आपने इनमें जो जो क्वेश्चन है इन क्वेश्चनों को भी लगा दिया, रिवीजन कर लिया थोड़ा थोड़ा, तो आप पास हो सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, और पीडीएफ चाहिए होगा टेलीग्राम से आप ले सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही।